एड की उमर का अंदाजा कैसे लगाए जाता है एक ऐसा भिकारी जो है करोडों की संपत्ती का मालिक और रोड्स पर बनी इन लाइन्स का क्या मतलब होता है इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए बने रही है वीडियो के एंड तक बढ़ाबे में बाल सफेद की होते है दोस्तों बढ़ती उमर के साथ बालों का सफेद होना आम बात है लेकिन एक्सपर्ट के मताबिक हमारे बालों का काला रंग मेलानीन नाम के एक पिगमेंट के कारण होता है बालों में मेलानीन कम बनने या बिल्कुल ना बनने की वज़य से हमारे बाल सफेद होने लगते हैं इसमें सबसे बड़ी वजय होती है हमारी बढ़ती उमर यह मेलानिन पिगमेंट बालों के जड़ों की सेल्स में पाए जाते हैं जब मेलानिन बनना बंद हो जाता है या फिर कम बनने लगता है तो बाल सफेद होने लगते हैं 9. ऊटड को जिन्दा साप खिलाया जाता है।ा कि कई बार ऊटों एक अजीब बिमारी हो जाती है जिस वज़े से उठ खाना पिना छोड़ देते हैं। वही इस बिमारी की वज़े से उठ का शरीर अकड़ने भी लगता है।। इस बिमारी को ठीक करने के लिए उठ के से जहर का असर कम होता है उट ठीक होता जाता है जहर का असर पुरा खतम होते ही उट फिर से खाने पिने लग जाता है हाला कि वेग्यानिक रूप से ये कितना सही है इस पर कोई सटिक प्रमान उपलब्द नहीं है नमबर एट दोस्तों सडक पर चलते वक्त आपने इन लाइन्स को तो जरूर देखा ही होगा लेकिन क्या आपको इन लाइन्स का मतलब पता है जी हाँ दोस्तों ये लाइन्स सिर्फ रोड के लेन को डिवाइट करने के लिए ही नहीं बनाई गई है बलकि ये रोड के और अलग-अलग lines के मतलब भी अलग-अलग होते हैं जैसे कही अगर single straight line है तो इसका मतलब होता है कि आप अपनी lane को change नहीं कर सकते और अगर कही ऐसे टूटे हुए lines है तो इसका मतलब होता है कि आप lane बदलने और overtake करने के लिए safe है और अगर आपको कही double straight line दिखे कि जहां तक यह double straight line जाती है वहां तक आप किसी भी vehicle को overtake नहीं कर सकते Number 7 दोस्तो हमारी जरूरत की चीजे हमारे पास transportation के जरिये ही आती है और transportation में या तो कुछ truck बहुत ही छोटे होते या फिर कुछ बहुत ही बड़े होते है और इनी बड़े truckों में से एक truck village 75710 है जो की दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा वजन उठाने वाला truck है ये truck 500 तन जितना भार आसानी से उठा लेता है और इस truck की कीमत 6 million dollars यानि की करीब 44 करोड रूपय है Number 6 दोस्तो आपने कभी सोचा है कि अगर petrol से चलने वाली bike में diesel डाल दे और diesel से गाड़ी चलाने की कोशिश करे तो क्या होगा क्या आपकी गाड़ी चल पाएगी या खराब हो जाएगी तो चलिए जानते हैं दरसल petrol engine और diesel engine काफी अलग तरीके से काम करते हैं इसलिए जब आप bike में petrol की जगा डीजर डालेंगे तो या तो आपकी bike शुरू नहीं होगी या फिर अगर शुरू हो भी गई तो कुछ दूर चल कर बंद हो जाएगी या फिर आपका engine खराब हो जाएगा दोस्तो सरकार हमें हमेशा rainwater harvesting के बारे में जागरू करती आ रही है लेकिन जापान एक ऐसा देश है जहां बारिश के पानी को store करके रख दिया जाता है ताकि बाद में इस पानी का इस्तमाल सड़क को साफ करने के लिए किया जा सके दोस्तो क्या आपने कभी सोचा है कि Nokia की ad में जो हाथ मिलाते दिखाई देते है वो हाथ किसके है असल में एक हाथ एक महिला का है जिसका नाम Martha Stewart है और दूसरा हाथ एक छोटे लड़के का है जिसका नाम Jackery Johnson है नमबर त्री दोस्तो सड़क किनारे या सिगनल पर किसी विकारी को भीक मांगते हुए देखने पर आपको क्या लगता है आप कहेगे कि वो गरीब है लाचार है इस कारण से भीक मांग रहा है लेकिन आप गलत है सारे विकारी ऐसे नहीं होते कुछ विकारी ऐसे भी होते है जिनके पास करोडों की संपत्ती होती है और ऐसे ही एक भिकारी है जिसका नाम भरत जैन है जो मुंबई में रहते हैं और महीने के 80-90,000 रुपए कमाते हैं और वो भी सिर्फ भीक मांगकर इनके पास मुंबई के परेल इलाके में दो फ्लैट है जिनकी कीमत 80-90,000,000 रुपए है दोस्तों बॉक्सर अपने मुं में जो रखता है वो एक तरहा का रबड होता है और इस रबड को माउथ गार्ड का जाता है बॉक्सर को ये माउथ गार्ड पहनना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है इसका सबसे पहला कारण ये होता है कि ये बॉक्सर को अपने दात और हो करने का सबसे बड़ा कारण बॉक्सर के दिमाग को बचाना है जी हाँ दोस्तो सुनने में अजीब लग रहा है लेकि ये बात बिल्कुल सच है शायद आपने देखा होगा कि जबड़े पर पंच पढ़ने के दौरान बॉक्सर बेहोश हो जाता है और माउध गार्ड इस काम करना बन कर सकता है और इस माउध गार्ड की वज़य से पंच का असर दातों में नहीं पढ़ता और नजबी डैमेज होने से बच जाती है जिसकी वज़य से बॉक्सर रिंग में ज्यादा देर तक टिक पाता है नमबर वन दोस्तों हमारी दुनिया में कुछ पेड ऐसे ह जिनकी उमर हजारों सालों से भी ज्यादा है और इन पेड़ों की उमर का पता पेड़ों के तनों पर पाई जाने वली रिंगी संख्या के आदार पर लगाया जाता है और इस तकनीक को टेंडरो क्रोलों लॉजी कहते है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करे अपने दोस्तों को शेयर करे और इस चैनल को सब्सक्राइब करे तो हम जल्द ही मिलेंगे अगले वीडियो में